हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Computer Networking class 8। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला जो टॉपिक है आपका वो है कंप्यूटर नेटवर्क। एक्चुअली में कंप्यूटर नेटवर्क होता क्या है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कंप्यूटर नेटवर्क एक बेसिक नीड है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। जैसे कि बैंक में, बैंक में भी नेटवर्क का काफ़ी इंपॉर्टेंट है या नीड है। कोई कंपनीज़ है, यूनिवर्सिटीज़ है, कॉलेजेस हैं, तो इन सारे जगहों पे क्या है, जो नेटवर्क होता है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। वहाँ पर नेटवर्क का कनेक्शन चाहिए ही चाहिए, क्योंकि वहाँ पर ढेर सारे इंपॉर्टेंट करने होते हैं। जैसे कि उनको अगर शेयर डेटा करना है, यानी एक जगह से दूसरी जगह किसी डेटा को सेंड करना है, इसके लिए भी उनको नेटवर्किंग की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। या वो किसी चीज़ को डिज़ाइन करना चाहते हैं या नोटिस वगैरह भेजना चाहते हैं, ईमेल वगैरह भेजना चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ों के लिए क्या होगा, उनको कंप्यूटर नेटवर्क की आवश्यकता पड़ती है। ज़्यादातर क्या होता है, बेसिकली प्रिंटर का यूज होता है। जैसा कि प्रिंटर है, प्रिंटर हर एक जगह होना चाहिए, जैसे कि ऑफिस हो गया, बैंक हो गया, वहाँ पे प्रिंटर का काम होता है। तो प्रिंटर भी क्या है, एक तरह से नेटवर्किंग का एक एग्जाम्पल है। सो कंप्यूटर नेटवर्क होता क्या है, सबसे पहले कि उसका एक डिफिनीशन हम लोग जान लेते हैं। A computer network is a collection of computers and a related devices connected using certain communication channel. यानी कंप्यूटर नेटवर्क क्या है, एक कलेक्शन होता है किसका, कंप्यूटर्स का और उसके डिवाइसेस का, जो कनेक्टेड होते हैं किसी एक पार्टिकुलर चैनल से। जैसे वो चैनल क्या हो सकता है, कोई केबल हो सकती है, कोई हब हो सकता है, या कोई ऐसा जगह जिसके थ्रू वो कनेक्शन उस कंप्यूटर को मिल रहा है या उसको जोड़ा गया है, ठीक है, तो उसको हम बोलेंगे कंप्यूटर नेटवर्क। चलिए, advantages of a computer network, जो दूसरा टॉपिक है, देखते हैं advantages of a computer network, मतलब कि कंप्यूटर नेटवर्क के क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो पहला अगर हम फ़ायदा कहूँ या एडवांटेजेस कहूँ तो वो है फाइल शेयरिंग। अगर हम लोग कंप्यूटर नेटवर्क का यूज करते हैं तो इसके थ्रू हम लोग फाइल को शेयर कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह वेरी बहुत ही आसानी से। जैसे कि अगर आपको ईमेल भेजना है, ठीक है, तो इस क्या होगा, ईमेल जैसा कि हम लोग जानते हैं ईमेल क्या है, नेटवर्क के चलता है, इंटरनेट से चलता है, तो उसके लिए भी नेटवर्क सिस्टम चाहिए या नेटवर्क कनेक्टेड चाहिए, तभी आप ईमेल को सेंड कर सकते हैं। दूसरी चीज़, अगर आप किसी भी फाइल को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं यूएसबी के थ्रू, तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके थ्रू भी क्या होता है, आप किसी भी फाइल को एक जगह से दूसरी जगह शेयर कर सकते हो या उसको कैरी कर सकते हो वेरी आसानी से, ठीक है। तो ये होता है फाइल शेयरिंग का फ़ायदा। दूसरा जो कंप्यूटर नेटवर्क का फ़ायदा है ना, वो है ईज़ ऑफ कम्युनिकेशन। यानी ये क्या है, काफ़ी हमारा जो कम्युनिकेशन होता है या एक जगह से दूसरी जगह जो बात करने की जो हम बोल सकते हैं प्रतिक्रिया होती है, ठीक है, वो काफ़ी आसान हो जाती है। फॉर एग्जांपल, जैसे कि मॉडर्न ज़माना में आजकल का हम सोचें, जैसे आप फॉर एग्जांपल ले सकते हो मोबाइल, ठीक है, जो स्मार्टफोन है, सेल फोन है, ये सारी चीज़ें क्या कर रहा है, आप आसानी से एक इंसान से दूसरे इंसान से कुछ ही पल में, ठीक है, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, तो आप उससे कनेक्ट हो सकते हो। तो ये क्या है, काफ़ी कम्युनिकेशन का काफ़ी हम बोल सकते हैं कि काफ़ी इजी मेथड है जिसके थ्रू हम लोग किसी दूसरे पर्सन से हम क्या कर सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये होता है ईज ऑफ कम्युनिकेशन। तीसरी जो चीज़ है वो है रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी क्या होती है? Multiple copies of important files can be maintain and transfer between system. Reliability का मतलब होता है कि ये इस पर हम लोग भरोसा कर सकते हैं, या हम ये कह सकते हैं कि रिलायबिलिटी ये है कि multiple copies of important files को किसी चैनल के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह सिक्योरली भेजा जा सकता है। ऐसा नहीं कि कोई हम कोई फाइल है एक जगह से दूसरी जगह भेज रहे हैं तो बीच में क्या होगा, फाइल आपका गायब हो जाएगा या डिलीट हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं, ठीक है। आपको जो फाइल होती है वो हंड्रेड परसेंट क्या होती है, सिक्योर होती है अगर आप सही पर्सन के पास अपना डॉक्यूमेंट भेज रहे हो। तो इस पर क्या हो सकता है, इससे इससे ये पता चलता है कि हम लोग भरोसा कर सकते हैं टेक्नोलॉजी पे, या ये काफ़ी रिलायबिलिटी होती है कंप्यूटर नेटवर्क एक जगह से दूसरी जगह किसी भी डॉक्यूमेंट को भेजने में। चौथा जो फ़ायदा हुआ है रिडुडेंसी। रिडुडेंसी का मतलब क्या होता है, computer networks reduce the need for hard copies of all documents. Redundancy का मतलब होता है कि आपका क्या होता है कि काम करने की जो क्षमता होती है ना, या काम करने की जो हम बोल सकते हैं तरीका होता है या मेथड होता है, वो बदल जाता है। इसमें क्या है कि इसमें हार्ड कॉपी ज़्यादा आप यूज नहीं करते हो। अब हार्ड कॉपी क्या होता है, हार्ड कॉपी उसको बोलते हैं जो ए फोर साइज पे क्या होता है आपका प्रिंट आउट होता है, ठीक है, उसको हार्ड कॉपी बोला जाता है। सॉफ्ट कॉपी किसको बोला जाता है, ऐसा डॉक्यूमेंट जो कंप्यूटर में सेव रहता है, अभी वो प्रिंट आउट नहीं हुआ है पेपर पर, ठीक है, उसको बोलते हैं सॉफ्ट कॉपी। तो रिडुडेंसी का मतलब क्या होता है, वो हार्ड कॉपी को रिड्यूस कर देता है, या अपने किसी भी डॉक्यूमेंट को क्या कर सकते हो, एज ए पीडीएफ अपने कंप्यूटर में रख सकते हो। तो ये क्या होती है, रिडुडेंसी होती है। ये क्या होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कंप्यूटर नेटवर्क का। पांचवा जो चीज़ है वो है स्केलेबिलिटी। स्केलेबिलिटी क्या होता है, adding more and more computers to an existing network. Scalability का मतलब होता है कि आप अगर दो से चार कंप्यूटर क्या हैं जुड़े हैं आपस में, तो इसका मतलब ये नहीं कि पांचवा कंप्यूटर आप ऐड नहीं कर सकते हो। आप जितना कंप्यूटर चाहते हो ऐड करना वो ऐड कर सकते हो, ठीक है, वो तो आपके ऊपर है। तो इसमें कहा जा रहा है कि जो स्केलेबिलिटी है ना वो बहुत ही ज़्यादा है, आप मोर एंड मोर कंप्यूटर को ऐड कर सकते हो एक ही बार में। चलिए नेक्स्ट आता है topic components of a computer network. चलिए कंप्यूटर नेटवर्क के क्या क्या कंपोनेंट होते हैं इसके बारे में जानते हैं। अगर हम बात करें पहले कंपोनेंट के बारे में तो वो है द नेटवर्क इंटरफेस कार्ड.
इसको शॉर्ट फॉर्म में एनआईसी भी कहा जाता है। A NIC is the computer's gateway to the network. It attaches the computer to the network, allowing to the communicate with other computer on the network. यानी द नेटवर्क इंटरफेस क्या कार्ड क्या करता है, ये अटैच रहता है आपके कंप्यूटर से, जो कि ये अलाउ करता है आपके कंप्यूटर को कम्युनिकेट करने के लिए एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क से, ठीक है। ये होता है N I C, network interface card. दूसरी जो चीज़ है वो है मॉडम। अब मॉडम क्या होता है, आप जैसा कि देख सकते हैं मॉडम किस तरह दिख रहा है यहाँ पर, ठीक है। Modem is a device which needed to translate between the analog phone lines and digital computer is called modem. Modem किसको कहा जाता है, जो एनालॉग फोन लाइन को डिजिटल कंप्यूटर में कन्वर्ट करता है, उसको हम बोलते हैं modem. Modem are known as a formally known as a modulator demodulator, ठीक है। मॉडम का काम क्या होता है बेसिकली, आपको जो फ्रीक्वेंसी होती है ना, अगर आप किसी दूसरे इंसान से बात कर रहे हो तो मॉडम क्या करता है, आपको कनेक्टेड रखता है और जो उसकी क्वालिटी होती है, जो वॉइस की क्वालिटी होती है ना, वो बरकरार रखता है नेटवर्क के थ्रू। तो यहाँ पे यूज होता है मॉडम। थर्ड आता है कनेक्टर। तो अब जैसा कि कनेक्टर यहाँ आप देख सकते हो, कनेक्टर बेसिकली क्यों यूज होता है, इसका यूज बेसिकली हम लोग करते हैं नेटवर्क को या नेटवर्क से जुड़ने के लिए या नेटवर्क को अटैच करने के लिए। देखते हैं, a connector is a device that joins two computer a network together. Connector क्या एक ऐसा डिवाइस है जो दो या दो से ज़्यादा नेटवर्क को क्या करता है, साथ में जोड़ता है, उसको बोलते हैं कनेक्टर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हब। हब क्या होता है, जैसे कि आप देख सकते हो इसको हब बोलते हैं। इसमें क्या है, डिफरेंट स्लॉट दिए रहते हैं, आप देख सकते हो यहाँ पर स्लॉट है कि इसमें क्या होता है कि ऐसा हब होता है एक तरह का कि एक हब से आप डिफरेंट कंप्यूटर को अटैच कर सकते हो, ठीक है, या जोड़ सकते हो, इसको हब कहा जाता है। हब क्या होता है, डिफाइन करती है, a hub is a central device in a network that manages traffic across the network. A hub divide the bandwidth और communication speed quality among the computers connected to it. अब क्या होता है, पहली बात इससे क्या कर सकते हो, डिफरेंट कंप्यूटर कनेक्ट कर सकते हो। दूसरी चीज़ ये क्या करता है बेसिकली, जो क्वालिटी होता है, ठीक है, कम्युनिकेशन की बैंडविड्थ की जो क्वालिटी होता है वो बढ़ जाती है हब के थ्रू। तो ये सारी चीज़ें क्या करता है, ट्रॉफिक ट्रैफिक वगैरह को ये क्या करता है, मैनेज करता है। फिफ्थ देखते हैं ट्रांसमिशन मीडिया। ट्रांसमिशन मीडिया का वायर देख सकते हो आप कैसा रहता है। Transmission media just means the physical material that are use to transmit data between computers. ये क्या होता है, एक तरह का फिजिकल मटेरियल होता है, जैसे कि आप देख सकते हो वायर, वायर एक क्या है, फिजिकल मटेरियल है जिसको आप टच कर सकते हो। ये क्या करता है बेसिकली ट्रांसमिट करता है डेटा को कंप्यूटर के बीच में। अब कहा जाए एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में अगर डेटा ट्रांसफ़र हो रहा है इसका मतलब है कि ट्रांसमिशन मीडिया के थ्रू हो रहा है या किसी केबल के थ्रू हो रहा है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं ट्रांसमिशन मीडिया। सिक्स है वर्क स्टेशन, इसको नोड्स भी कहा जाता है, ठीक है, वर्क स्टेशन और नोड्स भी कहा जाता है इसको। क्या होता है, the computer attached to a network and are seeking to share the resources of the network are known as a work station. Work station क्या होता है, बेसिकली एक ऐसा हम बोल सकते हैं कि नेटवर्क होता है जो क्या करता है, कंप्यूटर को अटैच करता है किसी रिसोर्सेज को शेयर करने के लिए, ठीक है, इसी को बोलते हैं वर्क स्टेशन। वर्क स्टेशन क्या है, बेसिकली एक तरह का स्टेशन है जहाँ पर डिफरेंट तरह के नेटवर्क जुड़े होते हैं। ये अलाउ करता है दूसरे कंप्यूटर्स को फाइल या कोई डेटा या डॉक्यूमेंट को शेयर करने के लिए। चलिए नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। अब बात आता है कितने तरह के कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं, ठीक है, इसके बारे में पढ़ते हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं जो कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। पहला होता है लैन, लोकल एरिया नेटवर्क। दूसरा जो नेटवर्क होता है वो है WAN, wide area network, and तीसरा जो नेटवर्क होता है ना वो है मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, मतलब मैन होता है। तो पहले पे लैन आता है, दूसरा मैन है और तीसरा वैन है, ठीक है। तो पहले लैन के बारे में पढ़ते हैं। LAN stand for local area network. A LAN spans across limited geographical like a computer lab, office building, residential apartment or school and connect computer and devices in, the, in that area. LAN क्या होता है, ये लिमिटेड जियोग्राफिकल एरिया में ये फैला होता है, यानी काफ़ी कम दूरी तक लैन मौजूद होता है, या इसके जो कनेक्शन की क्षमता होती है काफ़ी कम दूरी होती है लैन के। जैसे हो गया कंप्यूटर लैब, ये इसको भी आप क्या कह सकते हो, लैन कह सकते हो, लोकल एरिया नेटवर्क कह सकते हो, या कोई ऑफिस बिल्डिंग है उसको भी आप लोकल एरिया नेटवर्क कह सकते हो, या कोई अपार्टमेंट है जैसा स्कूल है उसको भी लोकल एरिया नेटवर्क कह सकते हो। स्कूल के जो लैब होते हैं ना वो क्या होते हैं, जो कंप्यूटर आपसे देख आप जानते ही होंगे, पंद्रह से बीस कंप्यूटर होते हैं जो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा, वो एग्जाम्पल हो जाएगा आपके लोकल एरिया नेटवर्क का। तो वो होता है local area network. Basically local area network क्या होता है, वो काफ़ी कम जियोग्राफिकल एरिया में फैला होता है, मतलब काफ़ी कम आ, मतलब आकार में फैला होता है। अब बात करते हैं मैन। मैन क्या होता है, मैन की फुल फॉर्म होती है metropolitan area network. It is geographical area falls between WAN and LAN. इसका मतलब हो जाएगा जो मैन यानी मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क है ये लैन और वैन के बीच में आती है, ठीक है। जैसे कि ये क्या करता है, ये अभी देखते हैं। WAN and LAN, therefore it is interconnect user with the computer resources in area region larger than the covered by a local area network. ये क्या करता है, मैन जो होता है ना लोकल एरिया नेटवर्क से थोड़ा ज़्यादा दूरी को कवर करता है। जैसे एक आप सिटी समझ लो, ठीक है, मेट्रोपॉलिटन, आप एक सिटी समझ लो, जैसे एक सिटी होता है, डिस्ट्रिक्ट होता है, उस डिस्ट्रिक्ट में क्या हो गया, पूरे जो कंप्यूटर जो नेटवर्क होता है ना वो फैला होता है, मतलब कि एक डिस्ट्रिक्ट जितना, उसको बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। इसका एग्जाम्पल हो जाएगा टीवी केबल। आप टीवी केबल जानते हो ना, डिश वगैरह, तो क्या होता है किसी एक डिस्ट्रिक्ट में रहता है और सारे डिस्ट्रिक्ट को क्या करता है वो सर्विस प्रोवाइड करता है। तो जो बेस्ट एग्जाम्पल होगा ना वो डिश टीवी हो जाएगा मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क का। चलिए इसके बाद है WAN, wide area network. Wide area network क्या है बेसिकली, इसका जो एग्जाम्पल होता है वो, वो होता है इंटरनेट। वाइड एरिया नेटवर्क क्या है, ये लार्ज जियोग्राफिकल एरिया में फैला होता है, यानी एक कंट्री से दूसरे कंट्री में। और इसको कहाँ से नेटवर्क मिलती है, जो मेन जो सोर्स होता है ना नेटवर्क का वो होता है सैटेलाइट से, ठीक है, ये सैटेलाइट से कनेक्टेड होता है। तो इसका जो वैन का जो मोस्ट एग्जाम्पल, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हो जाएगा ना, वो हो जाएगा इंटरनेट। इंटरनेट को समझ लीजिए WAN, wide area network. Next है नेटवर्क टोपोलॉजी। अब नेटवर्क टोपोलॉजी क्या होता है पढ़ते हैं। A network topology is how computers, printers and other devices are connected a particular arrangement. Network topology का मतलब होता है कि जो कंप्यूटर होते हैं, प्रिंटर होते हैं और जो अदर डिवाइसेस होते हैं वो किस तरह से या किस अरेंजमेंट में वो क्या है लगे हुए हैं, ठीक है, किस पार्टिकुलर अरेंजमेंट में लगे हुए हैं, उसको बोलते हैं नेटवर्क टोपोलॉजी। अब ये भी क्या है, नेटवर्क जो टोपोलॉजी होता है तीन तरह के होते हैं, ठीक है। There are three basic network topology. पहला जो नेटवर्क टोपोलॉजी है वो है बस टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में क्या होता है basically, in this type of topology a single cable function as a shared communication. Bus topology में क्या होता है बेसिकली, इसमें सिंगल केबल होती है, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे हो। ये क्या है समझ लीजिए आप, एक केबल है, ठीक है। It carries all traffic. The idea behind this topology is the LAN is the configured, uh, configured around the single cable and file server control all the other computers orchestrations. अब क्या होता है ना, बस टोपोलॉजी क्या होता है, इसमें बीच में एक केबल गई होती है और इस केबल से डिफरेंट कंप्यूटर अटैच होते हैं एक सिंगल केबल से, इसको बोलते हैं बस टोपोलॉजी, ठीक है। इसका जो एग्जाम्पल हो जाएगा वो हो जाएगा कंप्यूटर लैब, या कहीं पे क्या हो गया कोई कनेक्शन दिया है लाइट वगैरह का, या कोई कंप्यूटर अटैच है, ठीक है, एक सिंगल लाइन क्या है ये केबल है और इसे डिफरेंट कंप्यूटर अटैच है, ठीक है, दोनों तरफ, इसको बोलेंगे bus topology. Ring topology, ring topology आप समझ गए होंगे, रिंग मतलब कि अंगूठी होता है, रिंग मीन्स, ठीक है। लेकिन वो क्या होता है कि ये क्या है, ये सर्कली अटैच्ड होगा, जितने भी कंप्यूटर होंगे ना, ये समझ लीजिए क्या है, केबल है और इसके चारों तरफ क्या है, कंप्यूटर अटैच है इस केबल से, ठीक है, एक सर्कल में, तो इसको बोलते हैं रिंग टोपोलॉजी। पढ़ते हैं, in a local area network where the ring topology is used, each computer is connected to the network in a close loop और रिंग। यानी हर एक जो कंप्यूटर होंगे वो क्या होंगे, एक क्लोज लूप में या एक रिंग के आकार में कनेक्टेड होंगे, इसको बोलेंगे ring topology.
चलिए नेक्स्ट है स्टार टोपोलॉजी। स्टार टोपोलॉजी में क्या होता है, बेसिकली बीच में एक हब होता है, ठीक है, जो मेन हब होता है वो बीच में होता है, बाकी इस मेन हब से क्या होता है, इसके अगल बगल चारों तरफ कंप्यूटर अटैच होते हैं, उसको बोला जाता है स्टार टोपोलॉजी। पढ़ते हैं इसको। One of the most popular topologies of Ethernet LAN is the star. It is easy to set up and it's relatively cheap. ये काफ़ी सस्ते भी होते हैं और काफ़ी आसानी से आप इसको या इसे किसी भी चीज़ को अटैच कर सकते हो। The star topology work by connecting each node to a central device. यानी हर एक जो क्या होता है, जो कंप्यूटर होते हैं ये एक सेंट्रल डिवाइस से अटैच होते हैं, जिसको बोला जाता है star topology. So I hope आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा please like and subscribe my channel. Thank you guys.